हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे अपने डे फाइव में नो योर डिस्ट्रिक्ट, जो हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम लोगों ने टारगेट रखा है बीस दिन में बीस डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करने का। तो आज है डे फाइव, आज हम करेंगे डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात। इससे पहले हम लोगों ने जो चार डिस्ट्रिक्ट करी हैं, सबसे पहले हम लोगों ने करी थी श्रीनगर पे। श्रीनगर के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें देखी थी। उसके बाद हम लोग गए थे RAJOURI में। RAJOURI में किस तरीके से RAJOURI के जो नाम चेंज हुए हैं, लैंड ऑफ किंग्स इसे कहा जाता है, सब हम लोगों ने ये चीज़ें देखी है। किस तरीके से RAJOURI के नाम राजवारे, राजवारी, रामपुर, इन सबसे बदल के राजौर, RAJOURI बना। सारी हिस्ट्री पढ़ी है, इंपॉर्टेंट Tourist Destination देखी है। डे थर्ड पे हम लोगों ने करा था ANANTNAG के बारे में। ANANTNAG को क्यों ANANTNAG कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे काउंटलेस स्प्रिंग्स हैं। तो आजकल जेकेएसएसबी यही पूछ रहा है। फोर्थ हम लोगों ने करी थी SAMBA। SAMBA में किस तरीके से, अ, जो ब्रिगेडियर, अ, थे जिन्हें, अ, वीर चक्र मिला था, उनके बारे में हम लोगों ने बात करी, क्यों इसे सी-, अ, सिटी ऑफ शीट्स कहा जाता है, ये सब चीज़ें हम लोगों ने देखी। आज हम बात करेंगे डे फाइव पे डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। रीज़न क्या है, आप लोगों को मिनिमम चार से पांच क्वेश्चंस इसी सीरीज से एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ये मैं आज भी गारंटी ले सकता हूं। तो इसीलिए ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी हम लोग इस पे काम कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग डोडा डिस्ट्रिक्ट के साथ। ये आप लोग देख रहे हैं जम्मू कश्मीर का मैप है, जिसमें यहाँ पे आपकी आती है डोडा डिस्ट्रिक्ट। कल हम लोगों ने देखा था SAMBA के बारे में, आज हम लोग बात करेंगे डोडा के बारे में। डोडा बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत सारे मेरे क्लोज फ्रेंड्स यहाँ से हैं, जिसमें एक हमारे, अ, मुदस्सिर सर हैं जो के एस ऑफिसर हैं, गाजी अब्दुल्ला भी डोडा से बिलोंग करते हैं, वो भी के एस ऑफिसर हैं। तो काफ़ी एक सुंदर जगह है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे नो योर डिस्ट्रिक्ट पे। आज डे फाइव है डोडा डिस्ट्रिक्ट के साथ। सबसे पहले अगर हम बात करें जो हमारे रिकॉर्ड्स हैं, जितने भी रिकॉर्ड्स हैं ऑफ द राइट्स, ये जिसे मिसली हकीकत भी कहते हैं, मेंटेन किए गए हैं स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट के द्वारा। उनके अकॉर्डिंग जो डिस्ट्रिक्ट डोडा है, बाकी डिस्ट्रिक्ट की तरह ही इसका नाम जो है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जो यहाँ पे आता है डोडा, उसी वजह से रखा गया है। लेकिन इसके पीछे एक स्टोरी है। अभी तक हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें देखी। RAJOURI का, RAJOURI का नाम RAJOURI क्यों है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने राज किया है, इसीलिए RAJOURI यहाँ पे हम लोगों ने देखा। ANANTNAG का नाम ANANTNAG क्यों था, क्योंकि यहाँ पे अनंत क्या थे, नाग, अ, जिसे हम क्या कहते हैं स्प्रिंग, अनंत होता है आपका काउंटलेस। वैसे ही एक स्टोरी है यहाँ पे किसके लिए जो नाम है आपका डोडा। अब क्या स्टोरी है हम उस पर बात करते हैं। रिकॉर्ड्स की ही अगर हम बात करें तो रिकॉर्ड्स रिवील करते हैं कि एक समय था जब जो किश्तवाड़ के राजा थे उन्होंने एक बार क्या करा, अ, डोडा में परस्यूट का, अ, के आगे परस्यूट किया और वहां पे एक यूटेंसिल मेकर थे जिनका नाम था दीदा। अब इनका नाम याद रखना, दीदा जो थे यूटेंसिल मेकर थे, बर्तन बनाते थे, माइग्रेंट थे, कहाँ से? मुल्तान पाकिस्तान से। उनसे बात करी और उन्होंने उन्हें कहा कि उन्हें सेटल होना है परमानेंटली किस जगह पे, उन्हीं की टेरिटरी में, और एक यूटेंसिल फैक्ट्री बनानी है। और ये वहीं पे सेटल हुए, इन्होंने यूटेंसिल फैक्ट्री बनाई। और Dida is then said to have settle in a village which later on, uh, came to be known as, uh, came to be known after him. तो दीदा का नाम फिर क्या पड़ गया, उस जगह का नाम ही डोडा। तो ये एक स्टोरी है, ये एक रिकॉर्ड्स में भी पाई जाती है। जैसे हम लोगों ने एक चीज़ और देखी, जेकेएसएसबी पूछता है ANANTNAG का एक और नाम है जिसमें, जिसका नाम था इस्लामाबाद। गवर्नर इस्लाम खान के नाम के ऊपर कहा जाता है, लेकिन कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड्स नहीं है। बट यहाँ पे सेम चीज़ है, यहाँ पे डो-, डोडा का नाम अगर आपसे पूछा जाए किसके नाम पे रखा गया है, डीडा क्या थे बेसिकली, राजा थे, अ, सरपंच थे, क्या थे, तो ये बेसिकली एक यूटेंसिल मेकर थे जिनके नाम के ऊपर ही जगह का नाम जो है डोडा वो रख दिया गया है। ये लोग आजकल उस जगह को जानते हैं। अब दो चीजें हैं यहाँ पे, एक तो आपको याद रखना है मिसली हकीकत, दूसरी ये है क्या ये स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट मेंटेन करके रखा है। डिस्ट्रिक्ट डोडा का नाम कहाँ से आया? राजा ऑफ किश्तवाड़ जो थे उन्होंने जब डोडा के बियॉन्ड, अ, परस्यू किया तो वहां पे उन्हें मिला यूटेंसिल मेकर जिनका नाम है दीदा, जिन्होंने कहा कि वो, अ, उन्हें वहीं पे सेटल होना है, वहीं पे सेटल भी हुए, यूटेंसिल फैक्ट्री भी बनाई, अ, अपनी एक यूटेंसिल फैक्ट्री उस जमाने की, और उन्हीं के नाम के बाद इस जगह का नाम जो है डोडा पड़ा। तो ये पहला पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। दूसरे पॉइंट पे हम लोग आते हैं, इसके अलावा अगर हम बात करें, with the advent of the time the name Dida seems to have got distorted into Doda, by which the, uh, name it continues to be known today. तो यही चीज आप लोगों को मैंने बताई, दीदा के नाम को ही, अ, चीजें चलती गई। जैसे हम लोगों ने देखा राजौर का नाम RAJOURI बन गया टाइम के साथ, वैसे ही दीदा का नाम डोडा बन गया, और आज भी हम लोग इसे डोडा डिस्ट्रिक्ट के नाम से ही जानते हैं। बहुत कम इंफॉर्मेशन जो है वो अवेलेबल है about the early history of the district and its ruler. तो ये भी आपको बता दूं, जैसे RAJOURI थी, हम लोगों ने RAJOURI के बारे में देखा, अ, किस तरीके से, अ, पॉल, अ, जो थे उन्होंने राज किया। फिर हमने देखा जहाँ पे हमें जराल मुस्लिम्स दिखे, उनकी पूरी एक हिस्ट्री देखने को मिली। फिर कैसे गुलाब सिंह आए, गुलाब सिंह ने किस तरीके से कैप्चर किया, महाराजा गुलाब सिंह ने कैसे नाम वापस से बदला। RAJOURI के बारे में मैं एक पूरा सिस्टमेटिक वे में सारी चीज़ें देखने को मिली। बट, अ, डोडा की अगर हम बात करें तो बहुत लिटिल इन्फॉर्मेशन है। अब आपको एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूं, जिस तरीके से आप लोग यहाँ पे मैप देख रहे हो जम्मू कश्मीर का, पहले ऐसा नहीं था कि सारे के सारे जम्मू कश्मीर एक ही था, ये एक अलग प्रोविजन, प्रोविजन था, ये अलग था, ये अलग था। इसीलिए सब जगह की जो चीज़ें हैं वो, अ, पूरी हिस्ट्री नहीं पता। यहाँ पे बता दूं काफ़ी कम जो हिस्ट्री है उसके बारे में भी पता है, लेकिन few chronicles available related to the regimes of the rulers of Kishtwar and even these don't contain any valuable information. Kishtwar को जब हम लोग डिस्कस करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, लेकिन डोडा के बारे में इतनी ज्यादा डिटेल नहीं है। बट एक चीज यहाँ पे क्या है, जो चीजें देखने को मिली वो ये है कि काफी सारी यहाँ पे डायनेस्टीज आई, उनका राइज हुआ, वो खत्म हुई। और settlement reports and other references indicate that the area falling within the jurisdiction of the district was ruled by Ranas, Rajas and petty independent chiefs from time to time, जिसमें कहा जाता है आपके जरार रामास थे, कटोच राजास थे, बाहुस थे, मनहास थे, चिब्स थे, ठक्कर थे, वानीस थे, घाकर थे, गकार थे, आ, कि इन सब ने रूल किया है। लेकिन किस टाइम पीरियड पे किया है, किस टाइम पे नहीं किया, वो नहीं पता, जो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अगर इन सब का एक डेटा अभी हमारे पास अवेलेबल होता या ये हमें पता तो आपको याद करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती। आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने बहुत सारे लोग जो जम्मू से हैं, मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं जो डोडा से बिलोंग करते हैं, जिनका सरनेम मनहास है, चिब है, ठक्कर है, वानी है। तो ये सब जो नाम आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, ये सब बेसिकली क्या है, ये सब लोगों ने वहां पे राज किया है। बाहू हो गए, कटोच हो गए, ये सब आपको बस इतना ही बता दूं कि इन सब लोगों ने वहां पे राज किया है। इंडिपेंडेंट चीफ थे ये, हर एक टाइम टू टाइम आते गए जाते गए। तो ये आपको सिंपल सी एक चीज पता होनी चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें अब यहाँ पे क्या है, जो डोडा थी वो कैपिटल स्टेल विंटर कैपिटल थी किस जगह की, किश्तवाड़ स्टेट की। अब ये स्टेट किश्तवाड़ क्या है, किश्तवाड़ अलग एक प्रोविजन था जिसकी विंटर कैपिटल क्या है, डोडा। जैसे आप लोग देखते हैं यहाँ पे जम्मू कश्मीर की विंटर कैपिटल आ जाती है जम्मू, वैसे ही जब स्टेट थी किश्तवाड़, जब किश्तवाड़ राजाओं के अंडर थी, उनकी विंटर कैपिटल क्या थी, वो थी डोडा। और महाराजा गुलाब सिंह ने जब डोडा को कॉन्कर किया, यानी कि 1822 एडी। अब ये चीज जो है ना, यहाँ पे जब आपके पास एग्जैक्ट हिस्ट्री नहीं होती तो चांसेस रहते हैं कि अगर क्वेश्चन आएगा तो वो इन्हीं पॉइंट से आएगा। 1822 एडी में महाराजा गुलाब सिंह जी ने क्या करा, इन्होंने कब्जा किया किस पे, कॉन्कर करा डोडा को। हम लोगों ने एक चीज पढ़ी थी, SAMBA को बेसिकली किसने बसाया था, SAMBA को बसाया था सुचेत सिंह ने। वो कौन थे, वो थे यंगर ब्रदर, जिन्होंने वहां पे 22 मंडी शुरू करी SAMBA में, जिन्होंने SAMBA फोर्ट बनाया। ये सब चीजें हम लोगों ने कल पढ़ी थी अभी। तो यहाँ पे सेम आपको याद रखना है, महाराजा गुलाब सिंह जो थे उन्होंने कॉन्कर करा था जब डोडा को 1822 एडी। अब ये डेट आपको याद रखनी है। इसके अलावा एक इंग्लिश ट्रैवलर थे जीटी वेगिन, इनका नाम भी याद रखना, इन्होंने विजिट करा था डोडा को अठारह में। अब ये जो दो डेट हैं आपको ये डोडा के रिलेटेड याद रखनी है, एग्जाम में ये बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपको पूछा जाए। इन्होंने अपने ट्रैवलॉग में लिखा भी है। अब एक चीज हम लोगों ने श्रीनगर में देखी थी जब हम लोगों ने श्रीनगर की हिस्ट्री पढ़ी थी, अब मैं साथ साथ में आपको बाकी भी रिवाइज करवाते जाऊंगा। श्रीनगर में चाइनीज ट्रैवलर जो थे ह्वेनसांग, इन्होंने विजिट करा था, आपको बताना है कि किस डेट में किया था इन्होंने विजिट, और इन्होंने भी मेंशन किया है यहाँ पे SRINAGAR के बारे में। सेम वैसे ही ट्रेवलॉग जो है, अगर हम बात करें, अ, इनका 1829 में इन्होंने विजिट किया और इन्होंने इसके बारे में लिखा है स्पेसिफिकली। मैं आपको एज इट इज वही दिखा देता हूँ। I travelled from Bhaderwah towards Doda. Along the Nala there is a deep and rocky nala where the Chenab joins it, which I crossed over one of the dangerous bridges I had seen in Himalayan range. The distance of perpendicular rock is about 60 yards and the bridge is about 50 feet high over the nala. These pillarless bridges are usually two, of two types, one like that of Doda. Its structure is like this. A strong rope is spread up to the bank of the river without a swing and tied strongly to the rocks. Like the seat of the cradle, a wooden structure slips over the rope. Other ropes are tied to, uh, to this structure by means of which the structure comes and goes backwards and forwards. तो ये इन्होंने प्रॉपरली मेंशन किया है अपने ट्रैवलॉग में। आपको ये सब चीज़ें याद नहीं रखनी, आप लोग इसको जब मैं पीडीएफ दूंगा आराम से पढ़ लेना। इन्होंने जो लिखा है यहाँ पे, आपको बस ये याद रखना है कि ये लिखा किसने है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है। इन्होंने डोडा के बारे में लिखा है, इंग्लिश ट्रैवलर थे, आपको ये भी याद रखना है। अब हम बात करेंगे उस पे जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है डोडा में, द फोर्ट ऑफ डोडा। आप में से बहुत सारे लोगों के पेपर में क्वेश्चन आया था कि फोर्ट ऑफ डोडा कब डिमोलिश किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अ, ये जो चीज़ें पूछी गई थी एग्जाम में, ये एग्जामिनर ने डायरेक्ट क्वेश्चन बनाए हैं। मैंने यहाँ पे सब चीज़ें कवर की है, मैं आपको सारा बता दूंगा। और इनकेस आने वाले एग्जाम में जब एग्जामिनर बाकी डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचेगा, हम लोग वो पहले ही कवर कर चुके होंगे। The fort of district, the fort of Doda was of great interest of historians. अब रीजन क्या है पहले तो आपको ये समझना है। ठाकुर कहान सिंह बलोरिया ने जी ने अब जो ऑथर हैं तारीख राजगान जम्मू व कश्मीर। अब ये दोनों चीजें पहले आपको बतानी चाहिए, एग्जाम में पूछा जाएगा तारीख राजगान जम्मू व कश्मीर किसने लिखा है, ऑथर कौन है, उनका नाम है ठाकुर कहान सिंह बलोरिया। इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा था कि, uh, there were 70 forts in Jammu provision in addition to smaller ones in Poonch area. Uh, किसके लिए ये जो फोर्ट्स थे यूज किए जाते थे, जो आर्मर, आर्मामेंट्स थे, डिफेंस इक्विपमेंट थे या फूड ग्रेन्स थे, उसके लिए इसे जो है यूज किया जाता था। इसके अलावा अगर हम फोर्ट ऑफ डोडा के ऊपर बात करें, जब महाराजा गुलाब सिंह पावर में आए, इन्होंने इन फोर्ट्स को वापस से बनाया और रिपेयर किया। अब ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे एग्जामिनर पूछ सकता है कि जो डोडा का फोर्ट था, महाराजा गुलाब सिंह ने उसे वापस से बिल्ड क्यों किया या रिपेयर क्यों किया, तो because of fear of possible attacks from the rajas of Bhaderwah.
अब एग्जामिनर क्या कर सकते हैं, एग्जामिनर अगर ज़्यादा डिटेल में, जो ये क्वेश्चन आपको इसी से बनेंगे, एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि जो रीबिल्ड किए गए थे वापस से जो फोर्ट को, वो किसके डर से किए गए थे कि कहाँ से पॉसिबली अटैक हो सकता है। ऑप्शन दे दिया जाएगा भद्रवाह, किश्तवाड़, RAJOURI या पुंछ। तो ये भी आपको याद रखना है। भद्रवाह के जो राजा थे उनके अटैक के डर से वापस से इसे रीबिल्ड किया गया, काफी इंप्रूव किया गया। दूसरी चीज, सिंस द डोडा क्या थी, विंटर कैपिटल थी किसकी, किश्तवाड़ की। जो फोर्ट बनाया गया था वो किस रिवर के किनारे पे था, वो था लेफ्ट बैंक ऑफ चिनाब पे। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अनबेक्ड ब्रिक्स का यूज किया गया था, तीन बाय दो साइज की थी। आपको ये साइज मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि आजकल जेकेएसएसबी कुछ भी पूछ रहा है तो एक बार पढ़ा होना ज्यादा सही रहता है। जो कि फोर मीटर वाइड थी और चालीस से पचास फीट ऊंची थी, काफी मोटी दीवारें थी इसमें और ऐसा इसका स्ट्रक्चर था जो फोर्ट, इसीलिए काफी ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलता है पेपर में भी, पेपर के बाद भी और न्यूज में भी, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट था। एक यहाँ पे पिट थी in the courtyard of the fort जिसे कहा जाता था चाह बच्चा, जिस भी तरीके से आप लोग इसे बोलते हैं, याद रखना। उस पिट में क्या किया जाता था, जो क्रिमिनल्स थे उनको उस पिट में रखा जाता था ड्यूरिंग विंटर सीजन। अब ये पॉइंट याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि जो डोडा फोर्ट में पिट थी कोर्टयार्ड में, उसमें जब क्रिमिनल क्रिमिनल्स को रखा जाता था विंटर सीजन्स में, उस जगह का नाम क्या था, उसे क्या कहा जाता था, उसे चाह बच्चा कहा जाता था। दूसरी चीज आपसे पूछी जा सकती है कि उस जगह पे कब रखा जाता था, विंटर सीजन में उन्हें रखा जाता था। ठीक है, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। फोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन इस फोर्ट को गवर्नमेंट ने डिमोलिश कर दिया था कब, 1952 में। अब ये डेट याद रखना, ये जेकेएसएसबी ने पूछी थी, जिसके बाद से बच्चों ने शोर डाल दिया था कि जेकेएसएसबी कुछ भी पूछ रहा है। ये सारी चीजें आपको मैं बता दूं हर एक डिस्ट्रिक्ट से बनती हैं, जो भी चीजें इंपॉर्टेंट होगी मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा। गवर्नमेंट ने डिमोलिश कर दिया था 1952 में। आज की डेट में अगर पूछा जाए वहां पे क्या है, तो वहां पे government boys higher secondary school है डोडा का, जो अभी उस जगह पे बनाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये डोडा का फोर्ट, आपको याद रखना है। टूरिस्ट प्लेसेस की अगर मैं बात करूं तो वहां पे पाडरी टॉप आता है, जिसे पाडरी पास भी कहते हैं, तेलीगरा कहते हैं, गढ़ कहते हैं, देसा विली वैली आपको देखने को मिलेगा, जय वैली देखने को मिलेगा, बलिसा वाटरफॉल है, यहाँ से हमारे स्टूडेंट्स बहुत सारे हैं, कमेंट बॉक्स में भी लिखते हैं। भद्रवा आपका आपको देखने को मिलेगा, जिसे मिनी कश्मीर भी कहा जाता है। इसके अलावा वासुकी नाग टेम्पल आपको दिखेगा, गुप्त गंगा भी आपको यहीं पे दिखेगी। तो ये टूरिस्ट प्लेसेस याद रखना, डायरेक्ट आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपका होमवर्क अब यहाँ पे क्या है, अगर हम लोगों ने कोई एक आधी ऐसी जगह जो यहाँ पे फेमस है मिस कर दी है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना। अब डोडा न्यूज़ में क्यों था? डोडा दो चीज़ों की वजह से न्यूज़ में था। एक तो स्पोर्ट्स पर्सन, आपको इनका नाम याद रखना है, चैन सिंह जी, शूटर हैं, इन्होंने बहुत सारे मेडल लेके आए हैं इंडिया के लिए, जम्मू कश्मीर से है और ख़ास तौर पे ये हमारे डोडा से है, तो इनके बारे में आपको बताना चाहिए। इनके अलावा एक टनल है, चतरगेला टनल, जो बनाई जा रही है, 6.8 किलोमीटर लॉन्ग है। ये कनेक्ट करेगी कठुआ को डोडा के साथ और जो डिस्टेंस है उसको और कम कर देगी। जतिंदर सिंह ने दो ब्रिजेस को इनॉग्रेट किया है, ये हमारे इस समय यूनियन मिनिस्टर हैं, इन्होंने दो ब्रिजेस को किया है। पहला नाम याद रखना पुनेजा ब्रिज। पुनेजा ब्रिज अगर पूछा जाएगा कहाँ पे है तो वो है आपका डोडा में। साथ ही साथ मैंने दूसरा भी यहाँ पे आपको लिख दिया है जिसका नाम है देविका, ये है उधमपुर में। तो ये इंपॉर्टेंट Current Events भी थे जिसकी वजह से डोडा न्यूज में था। और डोडा की एक और चीज है जिसके लिए काफी बात की जा रही है, वो है गुच्छी, जो सबसे ज्यादा महंगी मशरूम है। कहा जा रहा है कि इसे जीआई टैग मिले, अभी तक इसे जीआई टैग जो है वो नहीं मिला है, बट डिमांड की गई है, तो चांसेस है कि जल्दी मिल जाएगा। बट आज जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ 27 नवंबर 2021, अभी तक इसे जीआई टैग नहीं मिला है। तो आपको ये चीज़ें जो है ये पता होनी चाहिए थी डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। I hope हम लोगों ने यहाँ पे मैक्सिमम चीज़ें कवर कर दी हैं। आपको जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं उस पर हम लोगों ने पूरी बात कर ली है। कल हम लोग चलेंगे कश्मीर की किसी एक डिस्ट्रिक्ट में, और 5 दिन हो चुके हैं इस सीरीज को। आप लोगों का प्यार बहुत ज़्यादा मिलता जा रहा है। मुझे बता देना कल कौन सी डिस्ट्रिक्ट आपको करनी है, हम उस पर बात करेंगे, पूरा डिस्कस करेंगे डिटेल में, जो क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी। और वैसे भी आप लोगों से मैंने एक रिक्वेस्ट करी है, ये वीडियो आप लोग ना ही सिर्फ खुद देखें बल्कि अपने पेरेंट्स को भी दिखाएं, अपने घर पे अगर कोई छोटे बच्चे हैं उन्हें भी दिखाएं, ताकि हम लोगों को पता चले कि हम लोग बिलोंग कहाँ से करते हैं, उस जगह की हिस्ट्री क्या है। और अगर सब चीज़ें अच्छी रही, आप लोगों के एग्ज़ाम जल्दी ही अगर ख़त्म हो गए और आप लोग अगर मुझे छुट्टी दोगे तो मैं कोशिश करूंगा मैं यहाँ पे हर एक जगह पे, जो हर एक डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ, वहाँ पे जाऊँगा, बच्चों से मिलूंगा और आप सबको दिखाऊंगा कि कितना प्यार है हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर, जो कि हम लोग खुद ही नहीं देख पा रहे। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लो। जाते जाते जो हमारा एक क्विक रिवीजन है वो हम लोग इसको करके ही जाएंगे, ताकि एक बार ही जल्दी से हम जब चीज़ें रिपीट करते हैं आप लोग मेरे साथ करना, तो आप लोगों को भी चीज़ें जो है वो याद हो जाएंगी। सबसे पहली बात करेंगे हम लोग डोडा डिस्ट्रिक्ट में जो भी तक अभी हम लोगों ने पढ़ी। अगर हम बात करें जो हमारे रिकॉर्ड्स हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, मिसली हकीकत, कौन मेंटेन करता है? स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट इसको जो है मेंटेन करके रखता है। इनके अकॉर्डिंग जो जगह का नाम है वो डोडा है।
क्योंकि जो इनके हेडक्वार्टर्स हैं वो डोडा में ही हैं। लेकिन अगर हम बात करें अब जो राजा थे हमारे कहाँ के, किश्तवाड़ के, वो मिले किसे एक बार? वो मिले दीदा को। दीदा कौन थे? दीदा थे यूटेंसिल मेकर, बर्तन बनाते थे। दीदा ने क्या कहा? दीदा ने कहा कि उन्हें वहां पे ही रहना है, डोडा में एक गांव में इन्हें रहना और यूटेंसिल फैक्ट्री बनानी है। कहाँ से बिलोंग करते थे? ये वो करते थे मुल्तान, जो कि पाकिस्तान में है, वहां से माइग्रेंट थे, यहाँ पे आए, सेटल हुए और इन्हीं के नाम को ऊपर जो है वो जगह का नाम पड़ गया डोडा। टाइम के साथ टाइम गुजरता गया, नाम चेंज होता गया। लेकिन दूसरी चीज़ जो हिस्ट्री की अगर हम बात करें, बहुत लेस इन्फॉर्मेशन थी, कहीं पे भी ज़्यादातर चीज़ें जो है अवेलेबल नहीं थी। आ, बहुत सारी डायनेस्टीज आई, बहुत सारी डायनेस्टी गई, काफ़ी सारे इंडिपेंडेंट चीफ आए, जिसमें जो राजा थे उनके क्या क्या नाम थे, कटोच, मनहास, चिब, ठक्कर, वानीस, गोकार, इन सब ने यहाँ पे जो है रूल किया। डोडा विंटर कैपिटल थी। किसकी विंटर कैपिटल थी? ये स्टेट किश्तवाड़ की थी। जब किश्तवाड़ था स्टेट, तब उसके अंडर ये कैपिटल थी, डोडा कैपिटल थी। गुलाब सिंह ने इसे कंकर करा कब? गुलाब सिंह ने कंकर करा इसको कब इस पे कब्जा किया? वो किया 1822 एडी में। ये डेट आपको याद रखनी है। इसके अलावा एक इंग्लिश ट्रैवलर थे जीटी वाइगिन, इनको इन्होंने क्या कहा यहाँ पे, इन्होंने विजिट करा था डोडा को और मेंशन किया गया है इनके ट्रैवलॉग में अठारह सौ उनतीस एडी में इन्होंने यहाँ पे विजिट किया था। इनके नाम को भी आप लोग याद रखना। इसके बाद आता है फोर्ट ऑफ डोडा, या जिसे हम डोडा फोर्ट भी कहते हैं, जिस भी तरीके से जो बहुत फेमस है। किसने मेंशन किया है इस फोर्ट के बारे में? तो ठाकुर कहान सिंह बलोरिया ने इसे सबसे पहले जो है मेंशन किया है। क्या मेंशन किया है, किसमें किया है? तारीख ए राजगान जम्मू व कश्मीर। हाँ, एक ऐसा ही तारीख था RAJOURI में भी, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना क्या था वो, जिसमें इन्होंने कहा है टोटल सेवेंटी फोर्ट्स थे, जिसमें कुछ छोटे फोर्ट्स पुंछ एरिया के भी थे। आर्म्स को रखने के लिए, डिफेंस इक्विपमेंट्स को रखने के लिए, फूड ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए बनाए गए। लेकिन जब गुलाब सिंह जी इसमें आए, गुलाब सिंह जी ने इसे कॉन्कर करा, तो गुलाब सिंह जी ने इसे फोर्ट को वापस से क्या किया, रीबिल्ड किया। रीबिल्ड क्यों किया? ताकि जो आ, राजा थे कहाँ के, राजा ऑफ भद्रवाह, वो आके अटैक ना कर दे, तो इसीलिए वापस से बनाया गया। किस रिवर के किनारे पे है? चिनाब रिवर के किनारे पे ये फोर्ट आपको दिखेगा। थ्री तीन बाय दो की जो अनबेक्ड ब्रिक्स है उससे बनाया गया है। चार फीट वाइड इनकी सिर्फ दीवारें हैं, पचास फीट तक इसकी हाइट कही जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो यहाँ पे एक पिट आता है कोर्टयार्ड में, जिसका नाम क्या है, जिसको कहा जाता था चाह बच्चा, इसमें क्रिमिनल्स को रखा जाता था विंटर सीजन में।
ठीक है, ये चीज़ भी याद रखना, विंटर सीजन में क्रिमिनल्स को यहाँ पे रखा जाता था। और 1952 में जो सरकार थी उसने डिमोलिश करने का ऑर्डर दे दिया था, किसको? डोडा फोर्ट को। और उस जगह पे आज की डेट में आपको क्या मिलेगा, वहां पे आपको दिखेगा government boys higher secondary school Doda. ठीक है, ये चीज़ें थी। काफ़ी सारी Tourist Destination यहाँ पे हैं और इसी, इसी वजह से बहुत फेमस है। पादरी टॉप आपको देखने को मिलेगा, तेलीगढ़ दिखेगा आपको, देसा वैली आपको यहाँ पे दिखेगी डोडा में, जय वैली आपको दिखेगी, भलेसा वाटरफॉल जो है वो आपको देखने को मिलेगा डोडा में, भद्रवाह जिसे मिनी कश्मीर भी कहा जाता है आपको वो भी यहीं पे देखने को मिलेगा। न्यूज़ में ये क्यों था? दो चीज़ों की वजह था। एक तो आ गया चैन सिंह जो कि शूटर है हमारे यहाँ से, इंडिया के शूटर हैं, बहुत मेडल जीत के आए हैं। एक है यहाँ पे चतरगेला टनल, ये बनाई जा रही है ताकि जो 24/7 और 12 महीने जो रास्ता है वो खुला रहे। सर्दियों में भी 6.8 किलोमीटर लंबी है। किस किस को कनेक्ट करेगी? कठुआ को कनेक्ट करेगी ये डोडा के साथ। और जो सफ़र है उसे डेढ़ दो घंटे का और कम हो जाएगा। जतिंदर सिंह ने दो ब्रिजेस को इनॉग्रेट किया था, जिसमें एक आपका आ जाता है पुनेजा ब्रिज जो कि डोडा में है, दूसरा मैंने आपको वैसे ही बता दिया, याद रखना देविका ब्रिज था एक जो कि आपका उधमपुर में है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट। और एक आपका आ जाता है यहाँ पे गुच्छी, गुच्छी का दूसरा नाम क्या है वो भी बताना, कौन सी मशरूम है ये, ये भी होमवर्क है आपका। इसे जीआई टैग मिलने के लिए डिमांड की गई है गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये थी आपकी सारी हिस्ट्री डोडा डिस्ट्रिक्ट की, क्यों फेमस है, क्यों चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। तो अगर कोई चीज़ आप लोगों को हमसे ज़्यादा पता है या जो हमसे स्किप हो गई है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। वो चीज़ें देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों का इंटरेस्ट, हर एक बच्चा जो इस डिस्ट्रिक्ट से है उसे ऑब्वियसली हमसे ज़्यादा पता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए, आप लोग शेयर करेंगे, वैसे ही बाकी लोग अपनी डिस्ट्रिक्ट के बारे में करेंगे, तो हम लोग सारी की सारी चीज़ें कवर कर लेंगे। हमारे एंड से सीरीज चल रही है, 5 दिन हो चुके हैं, 5 दिन में 5 डिस्ट्रिक्ट कवर हो चुकी हैं। अब 15 डिस्ट्रिक्ट्स और रहती हैं। बहुत ज़्यादा प्यार आप लोगों को मिल रहा है। अभी थोड़ी देर बाद आप लोगों का एक लाइव सेशन होगा जिसमें हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो पेपर में आए हुए हैं। तो चलो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने पेरेंट्स के साथ और आपके घर पे अगर कोई छोटे बच्चे हैं उनके साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें पता चले कि हमारे रूट्स कहाँ से हैं। तो चलो bye bye, take care, all the best. मिलते हैं बहुत जल्द नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। Have a nice day.